Hello friends, welcome to my channel Biology with Aagam Singh. Today we are going to study a cell organelle that is mitochondria. मतलब हम mitochondria के बारे में डीप में जानेंगे, उसका स्ट्रक्चर, उसका फंक्शन, उसका इंट्रोडक्शन, उसकी प्रॉपर्टीज, सभी के बारे में इस वीडियो के अंदर जानेंगे और ईच एंड एवरी पॉइंट को कवर करेंगे। सो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिए ताकि आपको mitochondria के बारे में सब कुछ पता चल पाए। So without wasting time let's start with the topic. So basically mitochondria है क्या? पहले हम mitochondria को एक तरह से डेफिनेशन के फॉर्म में समझते हैं। Mitochondria are the double membraned cell organelle which are present in a cytoplasm of the cell, which is useful for the synthesis of ATP. अब अगर इसको सिंप्लीफाइड फॉर्म में समझेंगे तो ये क्या है, एक डबल मेम्ब्रेन्ड सेल ऑर्गेनेली है जो कि सेल के न्यूक्लियस मतलब सेल के अंदर प्रेजेंट होता है साइटोप्लाज्म में, जो कि एटीपी सिंथेसिस जो एनर्जी है, एनर्जी को सिंथेसिस करने के लिए जाना जाता है। मतलब इसका जो मेन वर्क है वो एटीपी का सिंथेसिस करना होता है। सो पहले इसका थोड़ा प्रॉपर्टीज के बारे में जान लें कि क्या है mitochondria. सो mitochondria एक ऐसा सब्सटेंस है, एक ऐसा मतलब डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर है जो कि एक स्पेसिफिक डाई होती है जिसको बोलते हैं जेनस ग्रीन। उससे हम जब इसको स्टेन करते हैं तब जाके हमको दिखाई देता है माइक्रोस्कोप में, वो भी इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में, जेनस ग्रीन। अगर वो नहीं डालेंगे आप, वो उससे स्टेन नहीं करेंगे तो mitochondria नजर नहीं आएगा। So for visualizing mitochondria we just have to use Janus green dye और stain for the visualization of mitochondria. Second thing is that कि जो जितने भी mitochondria सेल के अंदर प्रेजेंट होते हैं उन्हें बोलते हैं कॉन्ड्रियोम। जो जितने भी मतलब अगर एक सेल है, सेल के अंदर 5 या 10 mitochondria है तो उन्हें एक साथ बोलेंगे कॉन्ड्रियोम। कॉन्ड्रियोम mitochondria से वर्ड बना है जिनको कलेक्टिव मतलब प्लूरल है mitochondria का, कि जितने भी mitochondria उनको इससे डिनोट किया जाता है। ठीक है। अब दूसरी चीज कि इसके अंदर डबल मेम्ब्रेन होती है, ये बात हम पहले भी बात कर चुके हैं। लेकिन डबल मेम्ब्रेन की बात क्या है कि जो बाहर वाली जो लेयर है, जो फर्स्ट लेयर है, जो आउटसाइड लेयर है, वो रिच होती है लिपिड्स के अंदर, फॉस्फोलिपिड्स के अंदर रिच होती है comparatively to the second layer. मतलब जो सेकंड लेयर है वो फॉस्फोलिपिड से कम बनी होती है, बाहर की लेयर फॉस्फोलिपिड से ज्यादा बनी होती है।
अब अंदर की लेयर के अंदर प्रोटीन ज्यादा होता है, प्रोटीन का जो कंस्टिट्यूएंट है वो अंदर की लेयर में सब और ज्यादा होता है। सो ये तो एक बेसिक प्रॉपर्टीज होगी। अब जान लेते हैं उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है mitochondria का। सो mitochondria का बहुत सिंपल सा स्ट्रक्चर है अगर देखा जाए तो। पहली बात एक और चीज यहाँ पर नोट करने की थी कि mitochondria का जो स्ट्रक्चर होता है वो सिलेंड्रिकल होता है। सिलेंड्रिकल या सॉसेज स्ट्रक्चर इसे बोलते हैं। तो हम यहाँ बना देते हैं, ये डबल मेम्ब्रेन इसमें होती है। और एक और चीज नोट करने की थी यहाँ पर कि जो mitochondria है उसकी जो डबल मेम्ब्रेन्स हैं वो mitochondria को दो पार्ट्स में डिवाइड करती है, inner mitochondria and outer mitochondria. जो इनर mitochondria है उसे बोलते हैं, उसके अंदर वाले पार्ट्स को मैट्रिक्स बोला जाता है। और ये जो दूसरा है इसको बोलते हैं, जो दोनों लेयर्स के बीच का डिफरेंस है उसे बोलते हैं पेरीन्यूक्लियर स्पेस। पेरीन्यूक्लियर स्पेस इसे बोला जाता है। दूसरी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज कि इसके ऊपर कुछ इस तरह के स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं, इस तरह के, जिन्हें बोलते हैं साइटोसोम। साइटोसोम बोला जाता है। ये पूरी इसके ऊपर प्रेजेंट होते हैं इस तरह से, ये पूरे के पूरे यहाँ पर प्रेजेंट होंगे। इन्हें क्या बोला जाएगा? साइटोसोम। साइटोसोम्स इन्हें नाम दिया जाता है, ठीक है। और ये होगी आउटर लेयर और ये होगी इनर लेयर, ठीक है। mitochondria की खास बात यह है कि इसके अंदर खुद का डीएनए होता है। सबसे पहली बात, खुद का डीएनए भी प्रेजेंट होता है, जो कि अगर सेल का पूरा कंस्टिट्यूएंट डीएनए देखा जाए तो 1% डीएनए mitochondria का होगा। मतलब जो शेयरिंग अगर की जाए, ये अगर सेल है जिसके अंदर mitochondria के कितना कितना परसेंट डीएनए कंस्टिट्यूएंट होगा, तो mitochondria का 1% डीएनए होगा। mitochondria के अंदर कुछ ना कुछ आरएनएस भी होते हैं, कुछ टाइप के आरएनएस भी पाए जाते हैं, ठीक है। mitochondria के अंदर प्रोटीन सिंथेसिस का वर्क भी होता है। यहाँ क्या होगा, यहाँ राइबोसोम्स प्रेजेंट है, ये राइबोसोम्स मैं बना रहा हूँ, ये राइबोसोम्स है। राइबोसोम्स की वजह से क्या होगा, यहाँ पे राइबोसोम्स जैसे मैंने बताया था कि प्रोटीन सिंथेसिस का वर्क करते हैं, तो प्रोटीन सिंथेसिस का वर्क भी mitochondria के अंदर होता है, ठीक है। और ये क्या चीज बनाई थी मैंने, साइटोसोम्स, मैंने यहाँ लिखा है। साइटोसोम्स का फंक्शन होता है एटीपी का प्रोडक्शन।
एटीपी का प्रोडक्शन जो इसका मेन वर्किंग है वो है एटीपी का प्रोडक्शन, मतलब एनर्जी प्रोडक्शन का काम ये करता है। अब ये देखो इसके अंदर राइबोसोम्स भी आ गया, डीएनए भी आ गया, आरएनए भी आ गया, ये मैट्रिक्स है, एटीपी प्रोडक्शन। तो इसे क्या बोला जाता है, सेमी ऑटोसोमल सेल। मतलब ये एक तरह से सेमी हो गया ना, अपना जैसे पूरा एक सेल होता है वो अपना मिलके सब कुछ न्यूक्लियस मिल रहा है, साइटोप्लाज्म मिल रहा है, सब कुछ मिलके काम कर रहा है। तो mitochondria खुद एक सेमी ऑर्गन बन गया, सेमी मतलब क्या बोले इसको, सेमी सेल बन गया, जो कि अपना काम खुद ही कर सकता है, क्योंकि इसके पास सब कुछ है, डीएनए आरएनए सब कुछ तो है। तो इसे सेमी ऑटोसोमल सेल भी बोला जाता है, ठीक है। तो ये था एक सिंपल सा स्ट्रक्चर mitochondria का। इसके अंदर ये जो साइटोसोम्स हैं ये मेन वर्क करते हैं एटीपी सिंथेसिस का, ये ही वर्क करते हैं एटीपी सिंथेसिस का। सो ये पूरी सेल जैसे विलाइज होते हैं ना, ये विलाइज जैसे ये किसके बोलते हैं, जैसे इंटेस्टाइन में, उसी तरह यहाँ पे ये प्रेजेंट होते हैं। इनसे सरफेस एरिया पे बढ़ाते हैं mitochondria का वर्किंग के लिए। So this is about the structure of mitochondria. अगर इसके फंक्शन की बात की जाए तो फंक्शन बहुत ही इजी सा है कि ये सिंपल से वर्ड में बोलते हैं कि ये एटीपी सिंथेसिस या एनर्जी सिंथेसिस का वर्क करता है mitochondria. सो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, आपको ये टॉपिक समझ आया होगा। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम लगे इस टॉपिक के अंदर तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, और प्लीज़ वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी इस टॉपिक को डायग्रामेटिकली समझ पाएँ और अपने एग्जाम्स अच्छे क्लियर कर पाएँ। और अगर आपको ये वीडियो किसी तरह भी हेल्पफुल लगता हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को for more interesting videos such like that. Thank you so much for watching.